भारत मदरब डेमोक्रिसी है। हम रास्ट को भी एक परिवार के रुप में देखते हैं और विश्व को भी एक परिवार मानते हैं वसुद है उक्टुम काम। भारत वो देश है जितने सौ से अधिक देशों को मुत्वेश्क सिन्भेश कर करोरो करोरो लोगों का जीवन बचाये। आज भारत को फोर्स अफ ग्लोबल गुड कहा जा रहा है। जहां कहीं भी कोई आपदा होती है भारत बदत के लिए तयार मिलता है। जब भी कोई संकट आता है भारत समाधान के लिए तत्पर रहता है। भारत हजारों वर्षों की जीवन्त सब्वेता है। भारत मदर अब डेमोक्रिसी है। हमने समय के नुसार खुद को ढाला है। लेकिन अपने मूल सिधानतों पर फंडामेंटल्स पर हमेशा ठीके रहे हैं। हम रास को भी एक परिवार के रुप में देखते हैं और विश्व को भी एक परिवार मानते हैं। वसुद है उकोटों काम। और इसलिए जब भारत अपनी जी ट्विंटी प्रेसिडेंसी की थीम तै करता है। तो कहता है अपने आदर्सों को जीने का उसका स्वभाव देखिए। जी ट्विंटी प्रेसिडेंसी में भारत कहता है वन अर्थ, वन फैमिली, वन फ्यूचर। जब भारत परियावरन की रख्षा के लिए सोलर एनर्जी के बड़े लक्स तै करता है तो कहता है वन सन, वन वर्ल, वन ग्रीड। जब भारत 22 समुदाय के स्वस्त रहने की कामना करता है तो कहता है वन अर्थ, वन हिल्थ। भारत वो देश है जिसने करोना के संकट में दुनिया के 150 से जादा देशों को उस संकट की घड़ी में दवाईया बेजी भारत वो देश है जितने सौ से अधिक देशों को मुत्वेश्क सिन बेच कर करोरो करोरो लोगों का जीवन बचाए तो करोरोना के समय में आपने भी यहां जिस सेवा भावना से काम किया वही हमारी संस्कृति की विशेस्ता है आज शहीदों के सर्ताज पंचम सिख गुरु स्री गुरु अरजुन देव जी का शहीदी पर्व है हमें गुरु जी के जीवन से सभी की सेवा करने सिख्षा मिलती है गुरु अरजुन देव जी ने ही दसंद प्रणाली सुरू की थी इसी प्रेणा से करोना के दौरान भी कितने ही गुरुदवारों के लंगर ने यहां लोगों की मदद की इसी दौर में कितने ही मंदिरों की रसोई यहां पीडितों के लिए खुल गई आस्ट्रेलिया में रहकर पढ़ाई कर रहे हैं स्टूडन्स भी बड़ी संख्या में लोगों की मदद के लिए आगे आए विबिन्न सामाजिक संख्यटनों ने भी इस दौरान बहुत लोगों की मदद की भारतिय कहीं भी रहे एक मानविय भाव उनमें समाहित रहता है साथियों मानवता के हीत में ऐसे ही कारियों के कारण आज भारत को फोर्स अफ ग्लोबल गुड कहा जा रहा है जहां कहीं भी कोई आपदा होती है भारत बदद के लिए तयार मिलता है जब भी कोई संकट आता है भारत समाधान के लिए तत्पर रहता है आज चाहे इंटरनेशनल सोलर अलाइंस के द्वारा सावर उर्जा का उप्योग बढ़ाना हो चाहे आपसी सहयोग के माध्यम से डिजास्टर रिजिलियन इंफ्रास्रेक्टर तयार करना हो चाहे इंटरनेशनल बिग केट एलाइंस को नित्रुत्व देना हो भारत ने हमेशा अलग अलग देशों को एक जूट करने के लिए एक बाइंडिंग फोर्स की तरह काम किया है अभी अभी जब तुर्किये में भूकम ने तबाई मचाई तब भारत ने आपरेशन दोस्त के द्वारा मदद का हाथ बढ़ाया भारत अपने हीतों को सबके हीतों से जोड़ कर देखता है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास ये हमारी डोमेस्टिक गवर्नेंस का भी आधार है और ग्लोबल गवर्नेंस के लिए भी यही वीजन है